Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में Smackdown इन अप्रैल 19 पे अपना रिव्यू पेश करूंगी, जिसमें Aj Styles और LA Knight who will face the American Nightmare Cody Rhodes at Backlash for the undisputed Universal Heavyweight Championship. जानने के लिए पूरी वीडियो वॉच करें। तो चलें देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। शो के स्टार्ट में ही AJ Styles versus LA Knight का मैच बिगिन होता है। Match was absolutely good. AJ Styles good performance देता है, but end of the match AJ Styles heel होने की वजह से LA Knight की आइज में थंब अटेम्प्ट करके लगाता है phenomenal forearm 1 2 and 3। AJ Styles wins this match and now AJ Styles versus Cody Rhodes for the undisputed Universal Heavyweight Championship के लिए बैकलैश में मैच होगा। Then Paul Heyman को पार्किंग एरिया में दिखाया जाता है एंड वहां पे सोलो सिकोवा बिल्कुल ट्राइबल चीफ रोमन रेंस के स्टाइल में एंट्री करता है and tribal chief Roman Reigns के स्टाइल में पॉल हेमन से कहता है कि वॉइस मैन ब्लड लाइन में न्यू मेंबर का welcome करो एंड वो न्यू मेंबर और कोई नहीं टामा टोंगा होता है एंड सोलो सिकोवा टामा टोंगा को हग करता है। Then the game Triple H entry करते हैं। ट्रिपल एच सेज टुनाइट मैं Smackdown टैग टीम चैंपियनशिप को रिवील करूंगा एंड इसके लिए SmackDown tag team champion Austin Theory and Grayson Waller को इनवाइट किया जाता है एंड then ये दोनों आते हैं, बट ये दोनों काफ़ी कोकी बिहेव करते हैं। And then Triple H new WWE tag team championship reveal करते हैं and Austin Theory and Grayson Waller को देते हैं। एंड then जब उनके साथ हैंडशेक करते हैं तो ये दोनों बदतमीजी से उनके साथ हैंडशेक करने के बजाय खुद एक दूसरे के साथ ही हैंडशेक कर लेते हैं एंड हंसते हैं एंड कोकी बिहेव करते हैं। Then Austin Theory and Grayson Waller की WWE tag team championship के लिए नंबर वन कंटेंडर के लिए मैच बिगिन होता है एंड इस मैच में end of the match Street Profits winner रहते हैं। Then Paul Heyman Solo Sikoa के साथ रिंग में एंट्री करते हैं एंड पॉल हेमन सेज के ब्लड लाइन में काफ़ी पॉलिटिशियन चल रही है and then crowd we want Roman, we want Roman की चैट पिक करता है एंड पॉल हेमन इमोशनल होकर कहते हैं कि my tribal chief, but suddenly Solo Sikoa Paul Heyman से माइक छीन लेता है एंड कहता है कि please welcome new member of the Bloodline Tama Tonga. And then यहाँ पे टामा टोंगा केविन ओवंस को रैंप पे अटैक करते हुए लेकर आता है एंड केविन ओवंस का हेड इंजर्ड होता है एंड ये लोग केविन ओवंस को ब्रूटल अटैक करते हैं एंड पॉल हेमन ये देखकर बहुत शॉक रह जाते हैं एंड डर जाते हैं। And then GM Nick Aldis Paul Heyman को पार्किंग एरिया में लेकर जाते हैं एंड उनसे पूछते हैं कि ये सब क्या है, आखिर टामा टोंगा ने केविन ओवंस की कार का अपनी कार से एक्सीडेंट क्यों किया। एंड ये देखकर पॉल हेमन को एंड हमें समझ आती है कि केविन ओवंस का हेड इतना इंजर्ड क्यों था। एंड पॉल हेमन बताते हैं कि मुझे इस बारे में कुछ भी मालूम नहीं है। सो now सोलो सिकोवा अपनी मर्जी से थिंक कर रहा है एंड पॉल हेमन को भी इस बारे में कुछ पता नहीं होता है। दैट्स मीन कि वो खुद को वाकई में ही ट्राइबल चीफ समझ रहा है। Then undisputed universal heavyweight champion Cody Rhodes का यूके से प्रोमो दिखाया जाता है एंड Cody Rhodes सेज के AJ Styles I respect you and मैं बैकलैश में तुम्हारे साथ मैच करने के लिए रेडी हूँ। Then main event of the evening में Bayley versus Naomi for the WWE women's championship के लिए मैच बिगिन होता है। Match was good but end of the match Tiffany Stratton आकर बेली एंड नयोमी पे अटैक कर देती है एंड इस तरह से ये मैच डिस्क्वालिफिकेशन पे फिनिश हो जाता है एंड यहीं पे शो ऑफ एयर होता है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन प्रेस कर दे एंड comment सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा एंड वीडियो को शेयर करना भी मत भूलिएगा। तो तब तक stay happy, stay healthy and keep watching my videos. Goodbye.